Question number three, evaluate five upon nine की power minus two multiply three upon five की power minus three multiply three upon five की पावर ज़ीरो। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन को देखूँ तो यहाँ पर ये पावर जो है वो निगेटिव है, और मैंने आपको बताया था निगेटिव पावर कभी नहीं रखनी है, तो इसको पॉजिटिव करेंगे। और पॉजिटिव कैसे होगा, अंदर जो भी ब्रैकेट है उसका रेसिप्रोकल कर दो। तो फाइव अपॉन नाइन का रेसिप्रोकल होगा नाइन अपॉन फाइव, और पावर कितनी हो जाएगी, पॉजिटिव। मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी निगेटिव पावर है तो आप पॉजिटिव करेंगे, कैसे, इसका रेसिप्रोकल करके। तो फाइव अपॉन थ्री की पावर पॉजिटिव थ्री मल्टीप्लाई इसकी जगह आएगा वन। क्यों, किसी भी नंबर की अगर पावर जीरो हो तो हमारा आंसर वन ही आएगा। आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, अंदर कुछ भी हो उसकी पावर जीरो यानी कि वन। ठीक है, ये हमने रीजन लिख दिया। अब देखिए अगर मैं इसको देखूँ तो ये नाइन अपॉन फाइव की पावर टू है, तो कितने बार लिखेंगे इसे, टू बार। मल्टीप्लाई फाइव अपॉन थ्री की पावर थ्री है तो कितने बार लिखोगे, थ्री बार। तो मैंने फाइव अपॉन थ्री को थ्री बार लिख दिया है, और वन की मल्टीप्लाई किसी से भी कराओ वही नंबर आएगा। अब इसको सॉल्व करना है हमें, ठीक है। तो देखिए इस फाइव से ये फाइव कैंसिल, इस फाइव से ये फाइव कैंसिल, थ्री की टेबल में ये कितने बार आएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, इस थ्री से ये थ्री कैंसिल, अब क्या बचा, इस थ्री से ये थ्री टाइम्स। अब देखो न्यूमरेटर में क्या बचा है, एक तो थ्री बचा है ये और एक ये फाइव बचा है, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। डिनोमिनेटर में देखो कुछ बचा, सारे कट हो गए, यानी कि हमारा फिफ्टीन क्या है, आंसर। ठीक है, सेकंड पार्ट देखिए इसका। सेकंड पार्ट है माइनस थ्री अपॉन फाइव की power minus four multiply minus two upon five की पावर पॉजिटिव टू। इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर फिर से देखिए आप कि पावर कैसी है, निगेटिव। इसको क्या करना है, पॉजिटिव। तो अंदर जो भी ब्रैकेट में है उसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। तो माइनस थ्री अपॉन फाइव का reciprocal minus five upon three और उसकी पावर पॉजिटिव फोर। यहाँ देखो पावर ऑलरेडी पॉजिटिव है तो हम इसको ऐसे का ऐसे ही लिख देते हैं। ठीक है, अब आप जानते हो कि ये दोनों के दोनों ब्रैकेट ओपन करने हैं आपको, तो माइनस फाइव अपॉन थ्री आपको कितने बार लिखना है, जितनी पावर है, पावर है फोर, तो हम इसको फोर बार लिखते हैं।
तो फोर बार हमने ओपन कर लिया है। अब इसको ओपन करेंगे, इसको कितने बार लिखना है? टू टाइम्स। तो minus two upon five into minus two upon five. ठीक है, अब देखिए क्या क्या कट हो रहा है। इस डिनोमिनेटर वाले फाइव से ये न्यूमरेटर वाला फाइव कैंसिल, इस फाइव से ये फाइव कैंसिल। ठीक है, अच्छा देखिए हम सबसे पहले ये काउंट करते हैं कि माइनस है कितने ये, तो one two three four five six, six minus है, तो सिक्स इवन है या ऑड, तो सिक्स इवन है। और मैंने बताया था जब भी इवन माइनस हो मल्टीप्लाई के अंदर तो आंसर क्या आता है, पॉजिटिव। अगर ऑड होते तो नेगेटिव। तो हमारा आंसर तो पॉजिटिव आने वाला है, वो प्लस लिखने की जरूरत नहीं है। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी और फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड, तो हंड्रेड तो न्यूमरेटर में अपॉन थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री ज़ा एटी वन, तो एटी वन डिनोमिनेटर में, तो हमारा हंड्रेड अपॉन एटी वन क्या है, आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। थर्ड पार्ट है हमारा माइनस टू अपॉन थ्री की power minus three multiply minus two upon three की पावर माइनस टू। तो कैसे करेंगे इसको सॉल्व, देखिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, पावर को पॉजिटिव। तो पावर को पॉजिटिव करना अब आपको आ गया होगा। ब्रैकेट में जो भी है उसका रेसिप्रोकल लिखें आप और उसकी पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। मल्टीप्लाई ये जो है इसका भी रेसिप्रोकल करोगे तो क्या आएगा, माइनस का थ्री अपॉन टू। फ्रैक्शन को सिर्फ पलट देते हैं और ऊपर पावर कितनी आ जाएगी, पॉजिटिव। अब आप जानते हो इसको ओपन करना है आपको कितने बार, थ्री बार लिखेंगे इसको। तो माइनस का three upon two multiply minus three upon two multiply minus three upon two. इसको करेंगे ओपन तो टू बार लिखना है, तो माइनस का three upon two into minus का थ्री अपॉन टू। अब देखिए सारे के सारे मल्टीप्लाई में है, काउंट करिए कितने माइनस हैं, one two three four five, यहां फाइव माइनस है और फाइव नंबर होता है ऑड, और मैंने आपको बताया जब भी ऑड होगा तो आंसर माइनस का आएगा मल्टीप्लाई में। अब आप क्या करें, मल्टीप्लाई कर लें। देखो कुछ कट तो रहा नहीं है, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री ज़ा एटी वन और एटी वन थ्री ज़ा होता है टू फोर थ्री, तो हमारा टू फोर थ्री आ गया। आप मल्टीप्लाई स्लोली करके देख लेना, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, टू ज़ा थर्टी टू, तो थर्टी टू हमारा यही आंसर है। ठीक है, आई होप समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर।